सब्सक्राइब कीजिए S D M public school channel को और बेल आइकन को दबाइए।
नमस्कार बच्चों, हिंदी व्याकरण कक्षा में आपका स्वागत है। बच्चों, आज हम कक्षा एक का पाठ नंबर ग्यारह पढ़ेंगे, जिसका नाम है विशेषता बताने वाले शब्द। वाक्य के अंदर जो शब्द संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताते हैं, उनको हम विशेषण कहते हैं, ठीक है? यानी जो शब्द विशेषता बताते हैं उन शब्दों को विशेषण कहते हैं। तो आइए पढ़ना आरंभ करते हैं। नीचे दिए गए चित्रों को ध्यान से देखिए और समझिए। यहाँ जो आपको चित्र दिया गया है और उसके लिए कुछ वाक्य भी लिखा हुआ है, तो उसको पढ़ते हैं। आम कैसा है? आम कैसा है? पीला। तो आम की विशेषता क्या बताई गई? पीला। ठीक है, तो पीला जो है आम का विशेषण शब्द है। गुड़िया कैसी है? गुड़िया कैसी है? सुंदर। तो गुड़िया की विशेषता क्या बताई? सुंदर। ठीक है, तो सुंदर शब्द जो है विशेषण है। तितलियां कितनी हैं? तितलियां कितनी हैं बच्चों? तीन। तो तितलियों की जो विशेषता है वो क्या है? तीन। ठीक। गुब्बारे कितने हैं? गुब्बारे कितने हैं? पांच। तो गुब्बारों की विशेषता क्या है? पांच। ठीक है जी। बच्चों, पिछले पृष्ठ की वस्तुएं, व्यक्ति आदि नाम वाले शब्दों में कुछ न कुछ ऐसी विशेषता है जो उन्हें एक दूसरे से अलग-अलग करती हैं। ठीक है जी। पीला, सुंदर, तीन, पांच विशेषता बताने वाले शब्द हैं। तो ये जो नीले कलर के शब्द हैं ये विशेषता बता रहे हैं। अब प्रश्न आता है कि विशेषण किसे कहते हैं या विशेषण की परिभाषा क्या है। विशेषता बताने वाले शब्द विशेषण कहलाते हैं। जो शब्द विशेषता बताते हैं बच्चों, उनको हम विशेषण कहते हैं। ठीक है, आगे चलते हैं। आओ गुनगुनाएं। जो नामों की हो विशेषता वही विशेषण हमें है पता। जो नामों की हो विशेषता वही विशेषण हमें है पता। आओ दोहराएं। तो बच्चों, अभी आपने इस पाठ में क्या पढ़ा, एक बार देखते हैं। नाम वाली सभी वस्तुओं और प्राणियों में कुछ न कुछ विशेषताएं होती हैं जो उन्हें एक दूसरे से अलग करती हैं। विशेषता बताने वाले शब्द ही विशेषण हैं।
अच्छा, बुरा, लाल, पीला, एक, दस, सुंदर, गंदा आदि विशेषण शब्द होते हैं। ठीक है, समझ में आया विशेषण किसे कहते हैं।